ओम नमः शिवाय। भक्तों, कुछ ही दिनों में होली आने वाली है और तंत्र में होली का बहुत बड़ा महत्व है। इस दिन किया गया कोई भी तंत्र खाली नहीं जाता। मंत्रों की सिद्धि के लिए भी होली का जो पर्व है उसको बहुत ही बड़ा स्थान दिया गया है। होली के दिन किया गया कोई भी तंत्र मंत्र कभी विफल नहीं होता। तो ऐसे में ही जो मेरे पास ज़्यादातर क्वेरी आती है कि जो दंपत्ति होती है उनके बीच में कोई तीसरी औरत आ जाती है। किसी सौतन को हटाने के लिए मैं आज आपको एक रामबाण इलाज बताऊंगा जो कि आपको आज तक किसी ने नहीं बताया होगा। ये अति गोपनीय तंत्र था, लेकिन आ, इसकी ज़रूरत को देखते हुए मैं आपके साथ ये साझा कर रहा हूँ। इसको इस्तेमाल कीजिए और एक ही बार में अपना मनोरथ सिद्ध कीजिए। जो भी आपके रिश्ते के बीच में आ रहा हो उसको हटाने के लिए आप ये उपाय कर सकते हैं। इससे होगा ये कि आपके रिश्ते के बीच में जो भी तीसरा पर्सन या तीसरी औरत या फिर आदमी आ रहा हो, वो ज़िंदगी भर के लिए मुड़ के भी आपके पति को या फिर आपके साथी को देखेगा नहीं। इसमें आपको करना बस इतना है कि होली, दिवाली, पूर्णिमा या फिर किसी भी शुभ मुहूर्त में आपको ये यंत्र बनाना है केसर की स्याही से, और इसमें अनार की कलम से आपको ये बनाना होगा केसर की स्याही से। और जो औरत है या फिर आदमी है, जो भी तीसरा जो आदमी है उसके फोटो के पीछे ये यंत्र बनाना है। ये यंत्र बनाकर या तो इसको होलिका में जला दीजिए या किसी वीरान स्थान में गाड़ दीजिए। ऐसा करने से हफ्ते के भीतर भीतर आपको अपने रिश्ते में सुधार होता हुआ दिखने लग जाएगा। अगर किसी भी तरह की जानकारी चाहिए तो मुझे कॉल कीजिएगा 999-284-1625 पर। और होली पर किया गया ये यूँ समझिए कि आप सीधे भगवान से बातें कर रहे हैं। उस दिन कुछ ऐसे द्वार खुलते हैं जो कि इस तंत्र को बिल्कुल सटीक साबित करते हैं। आप एक बार ये कीजिएगा तो जितनी भी आपकी जटिल से जटिल समस्या क्यों ना हो वो भी इससे दूर हो जाएगी। यंत्र आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या फिर मैं आपको यहीं पर ही पोस्ट करके दे दूंगा। और अगर कोई भी जानकारी चाहिए तो मुझे कॉल कीजिएगा। धन्यवाद।